छः महीने की पूरी स्टोरी चार्ट बनी हुई थी कि ये कैरेक्टर यहाँ स्टार्ट होगा, यहाँ पे इसके साथ ये होगा, यहाँ शादी होगी, यहाँ पे घर पे ये होगा।
अच्छा। ऑल प्रिपेयर्ड।
तो वो पूरा मैंने उन्हें देखा और मैंने कहा यार टीवी में इतना प्रेप कोई करके बैठा है, इससे ज़्यादा तो मैं नहीं कर सकता। रहने वाली और घर घर खेली ना मुझे कनेक्टेड कहानियाँ लगती है। जैसे उनके जितने लोग हैं, जैसे आप भी हैं, ज़ीरो रेस्टलेस मीटर पे चलते हैं सब लोग कि भाई आराम से करेंगे, होना है आराम से हो जाएगा ना, उसमें स्ट्रेस क्रिएट करने की ज़रूरत है ना, ना चिल्लाने की ज़रूरत है, ना गाली गलौज करने की ज़रूरत है।
राजश्री के 75 इयर्स के सेलिब्रेशंस पर हमारे साथ है बहुत ही स्पेशल गेस्ट। आइए हम आपको मिलाते हैं टेलीविजन के सुपरस्टार से।
<laughs> टेलीविजन का सुपरस्टार, thank.
बिल्कुल है आप Karan ji, no doubt about it.
और उसमें सिर्फ राजश्री का बहुत बड़ा हाथ है।
अरे वो तो आपसे जानेंगे, वो ग्रैंड opening तो होनी थी आपके लिए।
नहीं नहीं बिल्कुल thank ji, thank you, thank you, so sweet.
सबसे पहले करण जी आपसे जानना चाहेंगे कैसे शुरुआत हुई आपकी राजश्री के साथ?
Rajshri के साथ शुरुआत हुई 2008 में एक्चुअली।
जी।
और मुझे याद है कि विशेष जो आपके साथ ही काम करते हैं and one of the sweetest most humble and wonderful people to work with, of course with Rajshri you don't expect anything else.
जी। ji.
तो उनका मुझे कॉल आया एक दिन के एक नया शो बन रहा है, समथिंग लाइक रहने वाली। तो मैंने बोला अच्छा यार चलो ग्रेट कॉल। तो I went, I met Kavita ji and I met your people at that time, I met Raj sir, Raj Babu ji, and they said कि एक्चुअल में नया शो नहीं बना रहे हैं, टीवी में पहली बार जो जनरेशन शिफ्ट हो रही है वो हम एक नए शो की तरह मार्केट करेंगे, फॉर्मेट करेंगे with a new cast.
ji. जी।
Show same है, टाइटल सेम है, लेकिन जनरेशन और कास्ट पूरी नई है।
राइट।
जो जो अभी आप नोटिस करें पिछले पाँच दस सालों में ट्रेंड बन गया है, फिर now it's called season two and everything.
Right.
पर तब 2008 में वो रहने वाली महलों की का एक रिफ्रेश्ड ब्रांड न्यू वर्जन बना रहे थे।
Right.
So me and a few more actors like Bhairavi, Yashodhan Rana, we were all cast and we started doing the show.
Right.
And uh, the twist in the story was that the heroine was of course Reena Kapoor, because Rehne Wali was Reena Kapoor, you know.
Right.
So वहाँ से मेरी शुरुआत हुई और मुझे वो आज तक याद है वो दिन जब मैं कविता जी के ऑफिस में गया तो ऐसा एक बड़ा सा टेबल है उनका and she was sitting across the table और उनके पास छः महीने की पूरी स्टोरी चार्ट बनी हुई थी कि ये कैरेक्टर यहाँ स्टार्ट होगा, यहाँ पे इसके साथ ये होगा, यहाँ शादी होगी, यहाँ पे घर पे ये होगा।
अच्छा। ऑल प्रिपेयर्ड।
तो वो पूरा मैंने उन्हें देखा और मैंने कहा यार टीवी में इतना प्रेप कोई करके बैठा है, इससे ज़्यादा तो मैं नहीं कर सकता।
राइट।
बोला तो ये जो है ये करेक्ट अप्रोच ही है, क्योंकि इनकी ही अप्रोच काम को लेके करेक्ट है।
Right.
So that's how it began and I think वो दिन था और फिर उसके पाँच साल तक फॉर्चुनेटली मैं सिर्फ राजश्री के साथ जुड़ा रहा। I think till the end of 2012, from 2008 till 2012। फिर हमने घर घर खेली भी किया, जो uh, जो एक ओवरनाइट डिसीजन था, because मैं आपको एक बड़ा अच्छा किस्सा सुनाता हूँ।
बिल्कुल, वो जानना चाहेंगे।
2008 में ना, 9 में आ, जब रहने वाली के ट्रैक में कुछ ऐसा आया था जहाँ हीरो की डेथ हो जाती, तो मेरी डेथ हो जाती है। And Kavita ji was feeling so bad because she had called me to wish Diwali, और ये दिवाली के टाइम का ही ट्रैक था। तो she is like Karan I want to talk to you, and you know how Kavita ji is, and तो पर मैं समझ में नहीं आ रहा है मैं कैसे बोलूँ। मैं बोला मैम क्या हुआ, मैं मर रहा हूँ क्या शो में? तो she like अरे आपको कैसे मालूम? मैं बोला मैम होता है, ये कहानी है, ये सीरियल है, we are all characters, characters come and go, it's okay. तो and I was telling her not to feel bad. तो she like I should be telling you not to feel bad. I said that's totally all right. So मुझे याद है कि मेरी वो पूरा सीक्वेंस शूट हो गया था and I had planned a nice vacation to get out. और जब मैं वेकेशन के लिए लिटरली जिस दिन अगले दिन मैं निकलने वाला था वेकेशन के लिए, मुझे विशेष का फिर से फ़ोन आया।
अच्छा।
विशेष का बड़ा विशेष रोल है मेरी लाइफ में। तो विशेष ने कहा कि सर कविता जी आपका और सुहासी मैम का एक मॉक शूट करना चाहती हैं, तो आप फिल्म सिटी आ सकते हैं?
अच्छा।
मैंने बोला हाँ मैं आ सकता हूँ। मैं फिल्म सिटी गया, वहाँ यहाँ मैं घर घर खेली का पूरा इतना ग्रैंड सेट लगा हुआ था। Alok ji, Smita ma'am, Shishir ji, everybody was shooting.
Right.
तो सबको मालूम पड़ा मैं मॉक शूट करने आया हूँ। तो Alok ji being the magnanimous Alok ji बोला अरे इसका क्या मॉक शूट करना है, इसका शूटिंग स्टार्ट करा दो इससे। तो कविता जी ने मॉक शूट किया हमारा, और बस उसी दिन शाम को या रातों रात बात हो गई कि मैं थर्ड या फोर्थ एपिसोड, मुझे नंबर याद नहीं है, ऐसे एंट्री करूँगा, जो हीरो पहले ट्वेंटी एपिसोड में कुछ आने वाला था।
जी।
फिर जब मुझसे बातें हो गई तो I think they decided कि थर्ड या फोर्थ एपिसोड में एंट्री हो जाएगी, और रातों रात वो कहानी भी बन गई और हमने ऑलमोस्ट तीन साल सेवन हंड्रेड प्लस एपिसोड्स वो भी शूट कर लिए।
जी।
So that is the story यार।
ऑन सेट्स आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा? आपने इतने सारे शोज़ किए और राजश्री के शोज़ में और बाकी के जितने सारे शोज़ हैं उसमें कुछ डिफरेंस आपको लगा काम कर कर के राजश्री के साथ?
मैं आपको एक बात बताता हूँ, मुझे ऐसा लगता है, आई मे बी रॉन्ग, पर रहने वाली और घर घर खेली ना मुझे एक कनेक्टेड कहानियाँ लगती है। मैं आपको बताता हूँ कैसे। वो रहने वाली महलों की टाइटल से अगर आप देखें तो एक लड़की की कहानी है जो महलों में रहती थी, और फिर उसने एक लाइफ के कुछ डिसीजन ऐसे लिए कि महल उससे छिन गए और उसको लाइफ एक स्ट्रगल भरी लाइफ जीनी पड़ी अपने पार्टनर के साथ।
महलों की, सॉरी। राइट। राइट।
ये बेसिक उनका जो प्रेमाइस था। यहाँ मैं घर घर खेली अगर आप देखें तो वो रहती थी स्वर्ण घर में, बहुत बड़े महल में रहती थी वो, ठीक है, जिसमें हो गए उनके फैमिली के लॉसेस और उसको वो महल छोड़ना पड़ा, वो स्वर्ण घर छोड़ना पड़ा जो किसी और ने खरीद लिया, मैंने।
हम्म। हाँ। हाँ।
लेकिन इस बार उसको गरीबी में नहीं रहना पड़ा, उसको इसी घर में काम करना पड़ा जिसकी वो रानी हुआ करती थी।
अच्छा।
आप समझ रहे हैं?
हाँ, हाँ, हाँ।
इस घर की, जैसे ये घर मेरा है, कल मुझे इसी घर में आकर काम करना पड़े अगर, तो वो कितना डेवेस्टेटिंग हो सकता है मेरे लिए, मेरी फैमिली के लिए।
राइट। हाँ।
वो जो है ना, मुझे लगता है कहीं ना कहीं एक थ्रेड था उन दोनों में कनेक्टेड, और इतनी सेंसिटिवली लिखी गई थी ये कहानी। मुझे याद है कि सुहासी के जब भी सीन्स आते थे ना, मैं मुझे सौ लोग दिन में फ़ोन करके बोलते थे कि यार ये सीन्स कितने रिलेटेबल हैं, क्योंकि जिनके फैमिली के लॉसेज हुए हैं, जिनके घर गए हैं, जब आप आप नोटिस कीजिएगा, अगर आपका किसी चीज़ से आपका घर गया है, अगर आप उस बिल्डिंग को भी क्रॉस करेंगे ना, आप सड़क से भी क्रॉस करेंगे, आपको बुरा लगेगा। आपको लगेगा यार मैं इधर पला बड़ा हूँ, मैंने इधर किया, आज ये घर हमारे पास नहीं। आज आप नोटिस करिए हमारे पेरेंट्स, मुझे याद है मेरे फादर एक बार हमें लखनऊ लेके गए थे और लखनऊ में कोई बड़ा सा बाग गार्डन टाइप उन्होंने दिखाया था, तो हमें लगा कोई गार्डन वार्डन है, तो बोलते ये हमारे घर हुआ करता था जब मैं पैदा हुआ था, फिफ्टीज़ की बात है, तो ये हमारा घर हुआ करता था, जो बाद में फिर स्टेट को चला गया, फिर कुछ चार चीज़ें हो गई, फिर जो चीज़ें चली गई, तब फिर पचास चीज़ें होती हैं लाइफ में। एनीवे, सो पॉइंट is वो मेमोरी फिफ्टी ईयर्स लेटर तक रहती है एक इंसान में। तो ये तो लड़की अब भी दस दिन पहले अपने जिस घर में पैदा हुई, जिस घर की वो रानी, उसको स्वर्ण आभा कहा जाता था, you know, स्वर्ण घर की वो स्वर्ण स्वर्ण घर, स्वर्ण महल, स्वर्ण भवन, स्वर्ण भवन की वो स्वर्ण आभा थी, और उधर ही उसको नौकरी करनी पड़ी, you know, as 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 a attendant, as a waiter, as a secretary. तो कितना एम्बेरसिंग रहा होगा उसके लिए। और फिर उसी घर में वो बहू बन के आती है क्योंकि वो मेरे से शादी करती है। So it's it was a wonderful journey of a girl, you know, trying to get back to her roots, I think. So when it comes to making T Vs, uh, TV shows, it's which is totally based on uh, uh, family values, I think they just get it automatically. And of course वो अपने आप में इतने humble हैं, इतने sweet हैं, और और zero zero restless meter है उनका। जैसे उनके जितने लोग हैं, जैसे आप भी हैं, हाँ। जीरो रेस्टलेस मीटर पे चलते हैं सब लोग कि भाई आराम से करेंगे, होना है आराम से हो जाएगा ना, उसमें स्ट्रेस क्रिएट करने की ज़रूरत है ना, ना चिल्लाने की ज़रूरत है, ना गाली गलौज करने की ज़रूरत है। और वो माहौल सेट पे दिखता है, वो कंफर्ट सेट पे दिखता है, चाहे कितना भी प्रेशर हो डिलीवरी का, आ, आ, वो comfort from their people who work with Rajshri, right from the top, from the legend Suraj ji to Rajbabu ji to Kavita ji, Vishesh, now you, तो everybody is so much in their space, calm and in control, which I think is wonderful.
जी। यहाँ मैं घर घर खेली, उसके साथ में कुछ यादें आपकी, किस तरह से
बहुत यहाँ मैं घर घर खेली इज़
इतना शो, इतना लोगों ने इतना पसंद किया, इतना इतना बहुत बहुत ज़्यादा।
बहुत प्यार मिला उस शो से, और uh, बहुत कुछ uh, हर तरह से वो शो बेनिफिशियल रहा है, चाहे वो पॉपुलैरिटी को लेके हो, आ, काम को लेके हो, राजश्री के साथ रिलेशनशिप को लेके हो, चैनल को लेके हो, पैसों को लेके हो, हर चीज़ में वो चीज़ फली है हर किसी को जिसने उस शो को ज्वाइन किया है।
जी।
यहीं पे कहीं पे घर पे आप देखेंगे सुहासी की फ़ोटो भी होगी मेरे साथ।
अच्छा।
हाँ जी, तो Suhasi and me have been very good friends for almost ten years. Mehul and I have been great friends. Shishir ji and me have been in touch. तो I think Zarina ji को मिलने का मौका, उनके साथ काम करने का मौका, ऑफ कोर्स आलोक जी, स्मिता मैम, तो I think it was such a complete show in my understanding ना कि उसके एक एक इंसिडेंट मैं आपको बता सकता हूँ।
जी। जी।
जिस तरह हम होली सेलिब्रेट करते थे, जिस तरह हम दिवाली सेलिब्रेट करते थे, वो टैंक बनता था और रोहित जो हमारे डायरेक्टर थे, मुझे याद है बहुत बड़ा टैंक था जो हम होली की शूटिंग कर रहे थे, और रोहित ने बोला था कि अगर सब लोग चुपचाप डिसिप्लिन से छः बजे तक शूटिंग करेंगे तो मैं प्रॉमिस करता हूँ साढ़े छः पैकअप कर दूंगा और आधा घंटा हर कोई मस्ती कर सकता है इस, इस पूल।
बिल्कुल जाना चाहिए। जी।
एंड एग्जैक्टली वही करते थे हम। हम रोज़ सेट पे क्रिकेट खेलते थे, हम रोज़ सेट पे कोई ना कोई तरह का त्यौहार मना के खाना मंगा रहे होते थे या कोई सेलिब्रेशन कर रहे होते।
राइट।
हम चाहते थे कि शूटिंग और सेट से रिलेटेड जो पार्टीज़ हैं, जो सेलिब्रेशन हैं, वो सेट पे ही हों।
जी।
और आप कभी अपने आर्काइव्स में फ़ोटोज़ देखेंगे तो सारी पार्टी सेट पे होती थी, क्योंकि हम चाहते थे हर कोई इन्वॉल्व रहे।
सेट पे ही हो। अच्छा। राइट।
वहाँ पे कोई छोटे या पर्सनल ग्रुप्स नहीं बने, हर कोई एक दूसरे के साथ पार्टी करता था और हर कोई एक दूसरे के साथ बैठा रहता था।
राइट।
So I think it was one of the most wonderful teams that had formed.
ji. Woh Rehne Waali Mehlon Ki, उसके साथ भी जानना चाहेंगे आपका किस तरह से आपकी यादें?
बिल्कुल, मैंने मैंने बहुत अच्छी दोस्ती हुई है मेरी यशोधन सिंह राणा के साथ, जो मेरे भाई प्ले करते थे, और भैरवी के साथ।
जी। जी।
तो भैरवी ने तब भी नए नए शोज़ प्रोड्यूस करना स्टार्ट किया उस उस सीरीज़ के बाद।
जी।
तो रहने वाली भी also was a mad affair, क्योंकि मुझे याद है हम यहाँ गोरेगांव ईस्ट में एक सेट पे शूटिंग करते थे एंड एज ऑलवेज सब हर कोई यंग था, क्योंकि सब भाई बहनों की कहानी थी, तो वही चलता था।
जी।
और जो हमारे डायरेक्टर थे, मुझे याद है डायरेक्टर हमें रोज़ डांटते थे कि तुम लोग किसी दिन तो डिसिप्लिन हो जाओ, किसी दिन जिसकी शूटिंग नहीं है वो भी सेट पे बैठा हुआ है, फॉर what reason.
अच्छा।
पर I think वो माहौल क्रिएट ही ऐसा हो गया था आ, सारी टीम के साथ कि शूटिंग करने में ही सबसे ज़्यादा मज़ा आता था। Nobody used to wait to go back home, and that is the best thing I think Rajshri tends to do. वो पूरा जेन्युइनली एक फैमिली वाला एटमॉस्फेयर बन जाता है।
जी। ऑन सेट्स पर आपका किस तरह से एक्सपीरियंस रहा राजश्री के साथ में, जब आप शूट करते हो, जब आप जाते थे फर्स्ट डे से लेकर के, कुछ डिफरेंट वो एक्सपीरियंस था आपका ऑन लोकेशन?
यार उनका उनका ग्रेस मैच करना ना पॉसिबल नहीं है। देखो ग्रेस ग्रेस ना इनहेरेंट होता है, वो फैमिली इधर फैमिली चलता है।
जी।
Courtesy, discipline, manners, attitude, politeness, ये सब कोई सिखा नहीं सकता, लेकिन सीखनी पड़ती है, है ना।
जी।
It's simple, आपको ग्रेस कोई नहीं सिखा सकता, लेकिन सीखना तो पड़ेगा।
जी।
अब कैसे वो आप डिसाइड कर लो।
जी।
पोलाइटनेस किससे, चाहे वो प्रोडक्शन वाला हो या वो स्पॉट दादा हो, मेकअप मैन हो या डायरेक्टर हो या एक्टर हो, सब में एक तरह की पोलाइटनेस कैसे आ सकती है?
राइट। जी।
ये तो ये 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 तो टॉप टॉप डाउन ही होती है।
कि वो उनका कल्चर है।
Because when somebody like कविता जी और सूरज जी और राज बाबू और कमल जी, when they come down they they command so much respect and so much love and grace that there is no other way but to be like them or want to be like them. You know, I would want people to look at me with same admiration and with the same courtesy and same love.
Ji.
So I think वो flow करता है उनके सेट पे और जो दिखता है मेरे हिसाब से।
इतनी सारी चीज़ें हैं राजश्री के साथ में, सबसे खास चीज़ मैंने ये भी सुना है कि खाने का जिस तरह से होता है राजश्री के सेट्स पर, खाने के बारे में आप क्या कहेंगे? कुछ स्पेशल खाना आपके लिए परोसा जाता था उस समय, अगर आपको याद हो तो?
एक्चुअली जो जो मैं लोगों को ये बात बताता हूँ, पता नहीं मुझे बतानी चाहिए कि नहीं, आप एडिट कर देना, उनको अच्छा नहीं लगेगा तो।
हाँ। नहीं नहीं बिल्कुल। अरे नहीं नहीं, ऐसे कुछ नहीं, शेयर कर।
<laughs> तो जब जब हम राजश्री की किसी सेलिब्रेशन में जाते थे, मुझे याद है हम आ, एक आ, हरे रामा हरे कृष्णा के जो हॉल है पीछे, I think Govinda नाम है जगह का, गोविंदा में ना, हाँ।
जी जी। हाँ हाँ, गोविंदा गोविंदा, राइट राइट राइट, गोविंदा से रेस्टोरेंट का।
तो वहाँ पे एक सेलिब्रेशन थी, I think it was one thousand episodes और इलेवन हंड्रेड एपिसोड्स जो हमने पूरे किए थे उस समय, और उसकी एक थाल सेलिब्रेशन लगी थी।
वाह।
It was the वो मारवाड़ी थाल जो होती है ना, हाँ जी।
हाँ, जो बड़ी वाली एकदम।
अब हमें लगता था हम बहुत खाना खा सकते हैं, ऐसा हमें लगता था वो थाल देखने के पहले। फिर हम जैसे ही थाल में बैठे, आधी थाल नहीं खाई गई हमसे। And no, it's so much food and so yummy, you know, and and everybody such a great host, so gracious के आप मना भी नहीं कर पाते, आपको खाना भी है बैठ के।
अच्छा, like it was so heavy, so much food. Wow.
सो I think वो जिस तरह जैसे इंसान है ऑफ कोर्स उससे वैसे ही होस्ट हैं, और जैसा होस्ट, जिस होस्ट को जो खाने का शौक होता है वो अपने गेस्ट को वही खिलाने की कोशिश करता है।
जी।
तो ये मेरा एक्सपीरियंस रहा है कि आपको मौका मिले तो गोविंदाज में राजश्री की ये ट्रीट मत मिस कीजिएगा।
जब आपने रैप अप किया था, जब आपका लास्ट डे था, तो कैसा था वो फीलिंग? ऐसे इमोशनल रहा बहुत?
वो बहुत ही अ, मुझे याद है कि I think everybody was in tears and बहुत ही ऐसा ऐसा टाइम आ गया था फिर समझ नहीं आ रहा था यार 700 प्लस एपिसोड हो गए हैं, हम लोग खुश रहे हैं या ये चीज़ अब हम और शूट नहीं करेंगे, इसका हम दुख मनाएं।
ji. जी।
हमें उससे ज़्यादा दुख हुआ था जब एक सीक्वेंस में ना फैमिली की डेथ हो गई थी, तो उस समय हमें हम लोग जेन्युइनली सेट पे अकेला फील कर रहे थे, Because एक सीक्वेंस था बड़ा ड्रामेटिक कि एक कार एक्सीडेंट में पूरी फैमिली आईसीयू में पहुंच जाती है।
राइट। ओहो। Right.
So we were actually feeling alone that day, we were actually feeling यार शिट, ये लोग अभी शायद कल से शूटिंग नहीं करेंगे साथ में, you know.
ji. ओहो।
So it was a true feeling of loss. And जब ख़त्म हुआ तब तो of course everybody was in tears and everybody wanted कि समहाउ ये तीन साल जेरोक्स मार के एक और तीन साल बन जाए, पर ठीक है, life has to move on. So yeah
तो वैसा हो गया था लाइक you know कि कोई फैमिली का ही कोई सदस्य ऐसा लगा कि कोई गु, गु, ये रह गया, गुजर गया वैसे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो वो फैमिली ही है। आज आज भी जब सब लोग मिलते हैं, आज I remember शिशिर जी अगर मुझे अभी कॉल भी करेंगे, he still calls me son, you know, he says son where are you, you know, he talks to me like that.
ji.
So I think it it was it was a very unsaid bond where everybody was so much in love with each other, you know, कि वो चाहते थे कि ये चीज़ें चलती रहे चलती रहे। जी।
करण जी, मज़ा आ गया आपसे बात करके, शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। Thank you so much, it was lovely talking to you.
Pleasure, thank you.
सारी मेमोरीज जिस तरह से आप लेकर के गए, बहुत मज़ा आया।
Rajshri family को 75 इयर्स कंप्लीट करने की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you, आपने मुझे इस जर्नी का हिस्सा बनाया and I hope and I pray आप इसी तरह 175, 275, 375 इयर्स कंप्लीट करें और मैं आपकी फैमिली का हिस्सा बना रहूं। Thank you and congratulation.